हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग देख रहे हैं Surface Area and Volume। और आज के इस क्लास में हम लोग 13.6 का क्वेश्चन नंबर 4 देखने वाले हैं। क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे lateral surface area of cylinder दिया हुआ है 94.2 सेंटीमीटर स्क्वायर और हाइट दिया गया है। हम लोगों को रेडियस निकालना है और वॉल्यूम निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ पहला वाला के लिए, देखिए यहाँ मैं लिख देता हूँ let radius be r, radius हम लोग आर मान लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं लिखता हूँ, देखिए curve surface area of a cylinder का फॉर्मूला क्या होता है आप सबको पता ही होगा। Curve surface area of cylinder, इसका फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है, ठीक है। अब हम लोगों के पास में curve surface area of cylinder का वैल्यू है, तो यहाँ पे मैं लिख दूं अगर तो कोई दिक्कत नहीं है, 92, 94.2 और उसके बाद में यहाँ पे 2 और पाई का वैल्यू देखिए यहाँ पे बोला गया पाई का वैल्यू 3.14 लेने के लिए, तो मैं यही ले लेता हूँ 3.14। उसके बाद में फिर आर का वैल्यू हम लोगों को पता नहीं, उसको वैसे ही छोड़ देते हैं। और यहाँ पे हाइट दिया गया है 5। देखिए दोनों का यूनिट सेंटीमीटर में है, सेंटीमीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर, तो उसको नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा, ठीक है ना। उसके बाद में अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, तो यहाँ पे मैं 94.2 यहाँ रख देता हूँ और नीचे में बाकी सब आ जाएगा, 2 यहाँ आ जाएगा, 3 यहाँ आ जाएगा, 3.14 एंड then फिर ये आपका इंटू फाइव आ जाएगा और आर जो है ना ये आपका यहीं रह जाएगा, ठीक है, आर आपका यहीं रह जाएगा। और उसके बाद में अगर अब हम लोग इसको सॉल्व करने का प्रयास करें तो एक काम करता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ, यहाँ पे हम लोग कुछ इस तरह से कर सकते हैं, 942 और इंटू यहाँ पे अगर मैं 100 लिख दूँ, क्योंकि 100 यहाँ पॉइंट है ना, पॉइंट के बाद दो नंबर था तो वो 100 में ऊपर ले गया और उसके बाद में यहाँ का पॉइंट हट गया, तो मैं यहाँ पे two into three one four और उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं 5 लिख दे रहा हूँ और फिर इसका 10 मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, मतलब यहाँ पे जो पॉइंट था उसको जो हटाया। अब देखिए 314 और 942, अगर हम लोग 314 को 3 से मल्टीप्लाई करें, ठीक है, किससे मल्टीप्लाई करें, 3 से मल्टीप्लाई करें तो कितना आएगा, यहाँ 3 4 जा ट्वेल्व आ जाता है और फिर 3 1 जा 3 4 और 3 3 जा 9, मतलब कट रहा है, तो यहाँ पे मैं काटूँ तो यहाँ पे मेरे को 3 मिल जा रहा है। उसके बाद ये 0 और ये 0 कैंसिल आउट हो जा रहा है। उसके बाद 5 2 जा 10 हो जाता है और फिर ये 2 और 2 कैंसिल आउट हो जा रहा है, तो ओवरऑल वैल्यू ओवरऑल जो वैल्यू है आर का, देखिए ऐसे था आर, तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि r is equal to three. तो आर कितना मिल गया हम लोग को, थ्री मिल गया। अब हम लोग को निकालना है वॉल्यूम, ठीक है। हम लोगों के पास हाइट है और वॉल और रेडियस का वैल्यू है, तो आराम से हम लोग वॉल्यूम निकाल सकते हैं। तो इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ सेकंड वाला, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ volume of cylinder. Volume of cylinder का फॉर्मूला क्या होता है, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर का फॉर्मूला क्या होता है, देखिए यहाँ हम लोग क्या लिखेंगे, पाई आर स्क्वायर एच, है ना। अब यहाँ पे पाई का वैल्यू दिया हुआ है थ्री पॉइंट वन फोर और आर का स्क्वायर, तो आर निकला था थ्री, मतलब थ्री इंटू थ्री हो जाएगा, और एच यहाँ पे दिया हुआ है फाइव, ठीक है। तो ये सबको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग को वैल्यू मिलेगा वन फोर वन पॉइंट थ्री। क्या मिलेगा, वन पॉइंट वन पॉइंट थ्री। तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि ये वॉल्यूम है। तो I hope कि आप सबको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, इसका सॉल्यूशन समझ में आया होगा। और अगर मेरा वीडियो पसंद आया, आप लोगों को अच्छा लगा हो, तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।